तो आज आप यहां पर देख सकते हैं कि महाराष्ट के जो डिप्टी सीय में सिंध्य सरकार के अंदर अजित पवार जी यह पहुंचे हुए है महाराष्ट के कोलापूर के अंदर जो विशाल गड़ के अंदर कुछ दिन पहले यहां पर कुछ और समाजिक तत्वों के द्वा मुस्लिम के घर पर तोड़ फूर की गई को मार पीट उनके द्वारा किया गया उनके गाड़ी घोले सब को तोड़ फूर किया आग के हवाले कर दिया गया वहां पर उनके मस्जिदों को तोड़ फूर करने की कोशिश के मस्जिद के अंदर बेहुरमती की गई तो उस जग अस्थल पर पहुंचे हुए हैं अजित पवार निशान वह यहां पर पहुंचे हुए हैं देखने के लिए वाकई में क्या यहां पर इस्तिती हुई थी जो वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई जो निश चैनल वह पर चला वह सही में मतलब क्या इस्तिती यहां पर है तो यहां पर निरक्षन करने के लिए सरकार के तरफ से खुद अजित पवार यहां पर पहुंचे हुए हैं अपने दल बल के साथ और अभी बारिश का वहां पर सिजन च जहां पर मजबूत इस्तिती में हैं और वो मस्तिती में महराष्ट के अंदर हैं और यह घटना होई को लापूर विशालगर के अंदर वहां पर सबसे पहले कोई political party के निता वहां पहुंचा तो वह इम पाटी के वारिस पठान साब वहां पर पहुंचने का काम किया और जितने भी निता है अम्तियाद जलील साब और भी अन्नि निता वो सब एक्टिव मूड में नजर आये इसको आवाज उठाने का काम किया शोशल मी किजा है कि आज मतलब अगर हम बात करते हैं तो कल के डेट में जो अजित पवार जी के यहां पर टूटल हैंडर पर भी देख सकते जो एक्स हो चुका है एक्स पर उन्होंने अपना कुछ फोटो शेयर किया जो वहां पर जाकर के लोगों से मिलने का काम किया वहां पर जो को तोड़ फूर किया गया वह सब को देखने का काम यहां पर कर रहें अजित पावार उनके द्वारा बताया गया अजित पावार के द्वारा प्रेस कांफरेंस का अंदर लगभग दो कलोर पच्छासी लाख तक यहां पर नुक्सान हुआ है मतलब इतने रूपिया का यहां पर गारी घोरे जो भी वहां पर फोर विलर टू विलर घर वगरा सब मिला करके लगभग इतने 2.85 लाक्स का जो है यहां पर नुक्सान हुआ है यहां पर सबसे बड़ी बात किया जो उस दिन हुआ चौदा तारिख को और उसके बात से वहां पर जाकर के तोर फूर किया गिया मस्जित सबसे बड़ी बात है कि मस्जित को तोर फूर की गई वहां पर जो विशाल करके अंदर दरगा है उसको तोर फूर किया गिया मिनार को तोने की कोशिस की गई मजजिद के अंदर जा करके पुरान शरीप होते हैं जर्माज होते हैं सब के साथ बेहुर्मती करने का काम किया और यह सर्थ हुआ है तो वैसी साथ और एम आयम पाटी जो मजबूत इस्तिती में वहां पर डटे रहे आवाज उठाने का काम किया आकरण ब Completely creation के लिए और यहां पर आकड़ा जा जा जाया रहे Salesforce कि कितना आ पर नुक्सान हुआ है कैसे के से यहां पर तोड़ fak Rechtsan के अर्शय 270 तरफ से यहां पर काम कर रही है और शासन जो सरकार है उनके तरफ से भी यहाँ पर कां पिया रैंदि itad of it and God लगा रहुवों ने कहा कें। हुआ यहां पर लिखने का काम किया और जो फोटो वगए थे घरुज्वा ट्रटरब वहां उनसे मिलने का काम किया नहीं चल्ड यहां पर महाराज जो थे वहर द्दर्म के लोगों को लेकर एक सवराज्य की अस्थापना की तो हम सब को एक साथ मिल जूल कर रहने की जरूरत है यहां पर आप देख सकते हैं और सरकार तो कुछ और कहती है लेकिन लोग जो है अलग-अलग संगठन चलाते हैं वो अलग तरीके से काम करने की कोशिस करती है उनकी ने-गठन जो है करacking कि द्वारा किया जाता है कि जहां भी या अतिकरमन के द्वारा जिस Zie का दौरा किसी ने किसी वाने जोगों पर अकर्मक होना लोगों पर तूड़ परणा यह नहीं अगर हम बात करते हैं इस घटना को लेकर उजागर करने की तो इसमें सबसे आहम रोल जो है पार्टी लेबल के अगर हम बात करते हैं तो माराश्ट के अंदर इनको मानना पड़ेगा इसलिए कहा जाता है कि अपोजेशन का होना विपक्ष का होना बहुत ही जरूरी है और जरूरत भी है लोगों को क्यों कि जब सत्ता पक्ष अगर आपकी नहीं सुनती है अगर वह आप मनमानी करती है तो फिर विपक्ष के नेता होते हैं उनके चाहे वो जीता हो या नहीं जीता हो अगर पार्टी के नेता होते है तो बुलंद आवाज करती है अवां की तब सरकार को जागना पड़ता है और सरकार को उस बा पर सलार एक्टिव नजर आए कि एक बहुत ही बड़े दुर्गतना इसको बताया गया कि अतिकर्मन के नाम पर अतिकर्मन को हटाने के नाम पर जो मस्जीद को शहिद करने का लोगों को पीठने मानने का जो आया एक संगठन के दुआरा अगर परशासन करती उसको नोटिस भ जाकर के ये काम करें के अतिकर्मन यहां पर है उनको हटाना है और उनको तोड़ फोर किया जाए लोगों को मारा पीठा जाए घर में घुसर करके महिलाए पुरुष बच्चे सब को तो ये कहां तक सही है इसलिए अधित पवार यहां पर पहुँचे और सब जितने वहां भर में हर जगा जाकर के वो देखने का काम किया कि कैसे कैसे यहां पर तोड़ फोर किया गिया है तो ये मतलब पावर होती है विपाक्ष की अगर आप अभी देखे तो सरकार किंद्र में तो कॉंग्रेस विपाक्ष में दाउल गांधी बने हैं, निता पर्तिफख तो वो जो अवाम की जो बाते हैं, वो सरकार पर पहुचाने का एक जरिया बने हुए हैं, उसी तरीके से हर जगा चाहओ लोग सबाएक छेत्र हो, वहाँ पर भी अगर आपके गीता हुआ सांसद है, अगर मजबूत है वो, हारा हुआ सांसद एक्टिव है, तो वो अपने छेत्र में नहोने वाला काम को भी करा सकता है, वो एक्टिव हो करके, उनसे लड़ करके, जगर सकते कानूनी तरीके से, तो इसलिए कहा जाता है, कि मजबूत और दिलेर इंसान को आप नेता चुने, और अच्छे पार्टी को अपने यहां रखने का काम करे, तो यह जो पार्टी, जो यह M.I.M. पार्टी जो महराष्ट के अंदर अभी चुनाव होने वाली है, उसके अंदर भी उन्होंने रांस किया है, कि हम चुनाव ले लेंगे, तो इसी तरीके से M.I.M. पार्टी जो है काम करती है, कहीं भी मुसल्मानों पर दबे कुछली पर जल्म होता है, तो वो करने का कोशिस करते हैं, जहां तक उनको इनसाफ मिल सके, और यह वारिष पठान साब ने वहां के दिजे से मिलने का काम किया, वहां के परशासन से मिलने का काम किया, हर लोगों से मिलने का काम किया, आवाज बुलंद करने का काम किया, लास्ट अंत में यह हुआ कि सरकार को यहां पर आना पड़ा सरकार को यह पर देखना पड़ा कि कैसे वुदुध पर यहां पर पहुंचे और यहांपर जायजा लेने काम किया फिर आप से मिलते हैं किसी और दिन किसी और वीडियो के साथ